दोस्तों नए विडियो में आप सभी का स्वागत है आईए इस शांदार विडियो की शुरुआत करते हैं आज के हमारे विडियो का टाइटल है महौगणी ट्री फार्मिंग एक एकर में लगा दे ये 120 पे 12 साल में बन जाएंगे करोर पती न करें देरी जी हाँ दोस्तों आज के विडियो का टाइटल यही है 12 साल में आप करोर पती बन सकते हैं बहुत ही शांदार विडियो होने वाला है आप पूरा विडियो देखें आपको पूरी जानकारी दी जाएगी जैसे कहां से खरीदें कहां पर बेचें इसके बीच के बारे में कौन सी नसल, क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और इसी तरह की तमाम जानकारियां दी जाएगी इसलिए पूरा विडियो देखने से आपको भी पूरी जानकारी मिल जाएगी चलिए इस शानदार जानकारी के विडियो की शुरुआत करते हैं महुंगनी के पेड 12 साल में तयार होना शुरू हो जाते हैं और इसके बीज 1000 रुपे किलो तक बिखते हैं लकड़ी तयार होने पर गहरा लाल रंग की होने लग जाती है इसलिए इसकी कीमत भी लाखों में होती है भारत में किसान ज्यादा तर पारंपरिक खेती को तरजीह देते हैं ऐसे में अक्सर वे खेती किसानी में नुकसान उठाते हैं इनहीं सब वजह से क्रिशी वे ग्यानिक भी किसानों को खेतों में पेड लगा कर ज्यादा प्रॉफिट की सलाह देते हैं यहां हम आपको बताने जा रही हैं कि महुंगनी के पेड की खेती से आप कैसे करोरपती बन सकते हैं किसानों के लिए महुंगनी की खेती एक मुनाफ़े का सौधा है महुंगनी के 120 पेड अगर एक एकर जमीन में लगाई जाये तो सिर्फ 12 साल में आप करोड़ पती बनने का अपना सपना पूरा कर सकते हैं जी हाँ, आपने सही सुना आपको महुंगनी करोड़ पती बना सकती है महुंगनी को सदा बहार पेड माना जाता है यह 200 फीट की उचाई तक बढ़ जाता है और इसकी लकड़ी लाल और भूरे गहरे रंकी होती है और इसे पानी से नुकसान नहीं पहुचता है आगे जानते हैं कि महुंगनी के पेड कैसे उगाए? महुंगनी के पौधे ऐसे जगह पर लगाय जाते हैं जहां तेज हवाओं का खत्रा कम होता है भारत में इन्हें पहारी क्षेत्रों को छोड़कर कहीं भी उगाया जा सकता है ऐसी भूमी जिसमें प्राकृतिक रूप से उपजाओ मिटी, अच्छी जल निकासी और सामान्य पीएच हो वो इस पौधे के लिए एकदम सही जगह है अब आगे जानते हैं महुंगनी के पेडों का उप्योग क्या है? महुंगनी के पेड को बहुत कीमती माना जाता है इसे तयार होने में कम से कम 12 साल से ज्यादा का वक्त लगता है यह बहुत मजबूत और टिकाव होता है यहां तक कि पानी का भी उस पर कोई असर नहीं होता है सब खूबियों की वजह से यह कीमती भी है इसलिए इसका उप्योग जहाज, गहने, फनीचक, प्लाइवोड, सजावट और मूर्तियां बनाने में किया जाता है इसके साथ ही इस पेड़ की पत्तियों में कैंसर, रक्चाप, अस्थमा, सर्दी और मधुमें संबंधित कई बीमारियों के खिलाफ उप्चारात्मक गुन भी होते है महुंगनी के पेड़ की पत्तियों के में एक खास तरह का गुन पाया जाता है जिससे इसके पेड़ों के पास मच्छर और कीड़े नहीं आते हैं यही वज़ा है कि इसकी पत्तियों और बीजों के तेल का उप्योग मच्छर भगाने वाले कीटनाशक बनाने वाली कमपनिया भी करती हैं। और इसके तेल का इस्तेमाल साबुन, पेंट, वारनेश और कई तरह की दवाया बनाने में भी होता है। और अब जानते हैं कि महुगनी की खेती से कमाई कैसे करें और आगे की पूरी जानकारी मेरे सहयोगी रहुल आपको देंगे। मेरा नाम अदिती है, मेरा काम कैसा लगा। कमेंट करके जरूर बताएं। धैंक यू, अदिती, दोस्तों जैसे आपको पता ही है, आपने वीडियो देखा है तो की महुगनी के पेड 12 साल में लकडी के लिए तैयार होना शुरू हो जाते हैं और 5 साल में एक बार बीज देते हैं। इसके बीज की कीमत बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि बहुत ज जाती है, उससे कहीं न कहीं ज़्यादा ही भाव होता है, आपके प्रॉफिक के लिए आपकी लोकेशन बहुत ज़्यादा मायने रखती है, महुगनी एक औशधिय पौधा भी है, इसलिए इसके बीजो और फूलों का उप्योग औशधी बनाने के लिए भी किया जाता है, ऐसी ही जानकारी के वीडियो आपको हमेशा आगे मिलते रहेंगे, इस वीडियो की जानकारी आपको अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेर करें, यह वीडियो आपको कैसा लगा अपना कमेंट करके हमें जरूर बताएं, इस वीडियो को यही तक औरींगे. Thank you and goodbye!